आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि साइन थीटा प्लस में cos theta is equal to a है और tan theta plus में cot theta is equal to b है, then b times of a square minus one की वैल्यू कितनी होगी वो हमको बताना है। ठीक है, तो देखो ए स्क्वायर है ना, हम क्या करते हैं इसका स्क्वायर कर देते हैं। तो देखो ये हो जाएगा साइन थीटा और प्लस में क्या है अपना कॉस थीटा और इसका क्या होल स्क्वायर, ठीक है, is equal to कितना हो जाएगा ए स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है ए स्क्वायर और प्लस में क्या बी स्क्वायर और प्लस में क्या टू ए बी, तो टू साइन थीटा और क्या हो जाएगा अपना कॉस थीटा हो जाएगा। ठीक है, और इक्वल टू क्या हो गया ए स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब देखो sine square theta plus cos square theta ये क्या होता है वन होता है, तो ये हो जाएगा वन प्लस में टू साइन थीटा और cos theta is equal to कितना ए स्क्वायर। तो इस वन को इधर लेके चल जाएंगे तो टू साइन थीटा और कॉस थीटा ये कितना आ गया है ए स्क्वायर माइनस वन के इक्वल आ गया है। ठीक है, तो ए स्क्वायर माइनस वन की वैल्यू आ गई है इतनी। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि देखो बी की वैल्यू कितनी है tan theta plus में कॉट थीटा, tan theta और प्लस में कितना है अपना कॉट थीटा है, cot theta is equal to कितना है बी है। तो इसको भी हम अगर साइन कॉस में चेंज कर लें तो देखो sine theta divided by cos theta और प्लस में कॉस थीटा डिवाइडेड बाई कितना sine theta is equal to कितना बी। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं एलसीएम ले लूँ तो ये हो जाएगा मेरा कॉस थीटा और इंटू में कितना साइन थीटा हो जाएगा, और इधर मल्टीप्लिकेशन साइन थीटा से तो ये हो जाएगा मेरा साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, और प्लस में इधर कॉस थीटा से मल्टीप्लिकेशन तो ये हो जाएगा मेरा cos square theta is equal to कितना बी। अब sine square theta plus cos square theta कितना होता है वन होता है, तो ये हो जाएगा one divided by cos theta और sine theta is equal to कितना बी। ठीक है, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि कॉस थीटा और इंटू में साइन थीटा ये किसके इक्वल हो जाएगा वन बाई बी के इक्वल। ठीक है, तो देखो यहाँ पर साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा है, तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ वन बाई बी लिख सकता हूँ। तो देखो two times of one by b equal to कितना हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस में वन हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि देखो ये two times of sine theta cos theta की जगह वन बाई बी लिख दिया और ए इज इक्वल टू कितना होगा ए स्क्वायर माइनस वन। ठीक है, तो हमसे पूछा कि इसकी वैल्यू है बी इंटू में ए स्क्वायर माइनस वन की, तो बस इस बी को इधर लेके चले जाते हैं, तो बी इंटू में हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस वन और इधर क्या बचेगा टू बचेगा। ठीक है, और इसी की वैल्यू हमसे पूछी गई थी तो हमारा आंसर क्या होगा टू होगा। ठीक है, तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।